IPL 2024 का MATCH NO 19 खेला जाएगा Rajasthan royals और रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर की टीम के बीच में खेला जाएगा यह मैच। rr की टीम अपने पिछले तीनों ही मैचेस जीत के साथ आ रही है, वहीं पर rcb की टीम के लिए काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें बढ़ी हुई है। अभी तक वो सिर्फ एक ही मैच जीती है, तो काफ़ी इंटरेस्टिंग ये मैच होगा। और आज की वीडियो में आज हम इसी मैच का प्रीव्यू करने वाले हैं। वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग रहेगी आप सभी ipl फैंस के लिए, rr फैंस के लिए। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। तो दोस्तों बात करते हैं हम rr की टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में जो इस मैच में रहेगी। तो अगर संदीप शर्मा फिट है तो वो इस मैच में डायरेक्टली प्लेइंग इलेवन में आ जाएंगे, क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट खिलाड़ी है rr की टीम के लिए और स्पेशली डेथ ओवर्स में अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। तो अगर ये फिट है, लास्ट मैच में फिट नहीं बताया था ऐसा, तो इसी वजह से ये नहीं खेल पाए थे और इस मैच में अगर फिट हो जाते हैं तो डेफिनेटली प्लेइंग इलेवन में ये शामिल हो जाएंगे और rr की टीम में ये एक बदलाव हो सकता है। अगर फिट नहीं होते तो लास्ट मैच में जो प्लेइंग इलेवन खेली वही खेलती हुई हमें नजर आएगी। ये rr की टीम की प्लेइंग इलेवन रहने वाले, प्लेइंग इलेवन में ज़्यादा बदलाव होते हुए हमें नहीं दिखने वाला है। Rajasthan royals की टीम के लिए इस मैच की बात करें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट मैच है, अच्छे मोमेंटम के साथ आ रही है और rr की टीम चाहेगी कि ये मोमेंटम आगे वो जारी रखे। अब rr की टीम के लिए बैटिंग यूनिट में कुछ कंसर्न्स नजर आ रहे हैं। सबसे पहला बड़ा कंसर्न है इनका ओपनिंग पेयर Yashshvj jaiswal बहुत ही बुरे फॉर्म में दिख रहे हैं, वहीं पर Jos buttler का भी फॉर्म नजर नहीं आ रहा है। Yashshvj jaiswal की बात करें तो ये काफ़ी ज़्यादा ओवर ट्राई करने की कोशिश कर रहा है, ऐसा लग रहा है। अच्छा फॉर्म रहा था ipl से पहले, इंटरनेशनल cricket में काफ़ी रन बनाकर आ रहे थे। ipl में इस साल स्टार्ट बढ़िया हुआ नहीं है, अभी तक तीन मैचेस हुए और तीनों ही मैचेस में एक भी बड़ी इनिंग्स हमें इनकी तरफ से दिखी नहीं है। तो यहाँ पर हम यही होप करेंगे कि इस मैच में Yashshvj jaiswal बढ़िया फॉर्म दिखाए, यहाँ पर थोड़ा टाइम ज़रूर ले और बढ़िया बड़ी इनिंग्स खेले। वही चीज़ जाती है Jos buttler के साथ भी। Jos buttler के हाल तो इनसे भी थोड़े बुरे नजर जायसवाल आते हैं और थोड़े बाउंड्रीज लगाते हैं और यहाँ पर फिर बाद में आउट हो रहे हैं। और Jos buttler की बात करें तो ये तो कंप्लीटली आउट ऑफ फॉर्म ही दिख रहे हैं। लास्ट मैच में थोड़ी बाउंड्री जरूर लगाई थी लेकिन उतने ज़्यादा कंफर्टेबल ये दिख नहीं रही है, वैसा फॉर्म इनका दिखाई नहीं दे रहा है। ये बहुत ही बड़ा कंसर्न है Rajasthan royals की टीम के लिए, क्योंकि अगर Yashshvj jaiswal भी फॉर्म में नहीं है, Jos buttler भी फॉर्म में नहीं है और rr की बैटिंग लाइनअप है वो थोड़ी सी कम है, शॉर्ट नज़र आती है, इतनी डीप बैटिंग लाइनअप नहीं लेके चलती rr की टीम। उनमें अगर ये दो खिलाड़ी आउट ऑफ फॉर्म है, rr की टीम के लिए बहुत ही बड़ा कंसर्न बन जाता है। उसमें भी दोस्तों संजू सैमसन की इनकंसिस्टेंसी rr की टीम को बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ सकती है आगे जाते टूर्नामेंट में, क्योंकि ये तीनों ही खिलाड़ी rr की टीम की बैटिंग लाइनअप के बहुत ही बड़े पिलर है। rr की टीम की मैंने जैसा कि आपको बताया कि बैटिंग लाइनअप थोड़ी छोटी है, उसमें भी अगर ये तीनों ही खिलाड़ी परफॉर्म नहीं करेंगे तो rr की टीम के लिए दिक्कतें बहुत ही बढ़ जाएगी किसी मैच में। जब भी ये तीनों ही खिलाड़ी बहुत जल्दी आउट हो जाता है तो सारा जो दारोमदार है वो रियान पराग पे आ जाता है और बाकी के बल्लेबाजों पे आ जाता है। हर बार वो आपको नहीं बचा सकते और Rajasthan royals की टीम को ये कंसर्न कैसे ना कैसे दूर करना ही पड़ेगा संजू सैमसन को। यहाँ पर पहले मैच में हमने देखा था कि काफ़ी बढ़िया तरीके से मैच्योरिटी के साथ इन्होंने इनिंग्स को चलाया था, एंड तक लेके गए थे, लेकिन अगले दो मैचेस में ये फिर से जल्दी आउट हो गए। ये आते हैं, बाउंड्रीज लगाते हैं, ऐसा लगता है कि बढ़िया क्रीज पर कंफर्टेबल दिखते हैं, लेकिन एक आधा ऐसा शॉट आ जाता है कि लगता है कि क्या इन्होंने कर दिया। अब देखते हैं कि इस मैच में संजू सैमसन कैसा पहुंच देते हैं। बहुत ही अच्छा इनका टूर्नामेंट में स्टार्ट मिला है। संजू सैमसन को अगर इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जगह बनानी है तो ipl में रन्स बनाने पड़ेंगे। संजू सैमसन के लिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट मैचेस है, ये ipl काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
और होप करते हैं कि इस मैच में ये तीनों ही खिलाड़ी संजू सैमसन, Yashshvj jaiswal और Jos buttler, ये तीनों ही खिलाड़ी अपनी जो खोई लय है वो फिर से वापस हासिल कर ले। बाकी के बैट्समैन की बात करें तो वहाँ पर बढ़िया नजर आ रहा है। रियान पराग काफ़ी अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं। पिछले तीनों ही मैचेस देखे तो तीनों ही मैचेस में काफ़ी बढ़िया मैच्योरिटी के साथ इन्होंने इनिंग्स के लिए। लास्ट मैच की बात करें mi के अगेंस्ट rr की टीम थोड़ी फंसी फंसी दिख रही थी, लेकिन स्टार्टिंग में जब ये बैटिंग करने आए थे तब इन्होंने कोई भी बड़ा शॉट खेलने की कोशिश नहीं करी, पूरी पारी को पहले संभाला और एंड में जाके इन्होंने बढ़िया शॉट्स लगाने शुरू किए। बहुत ही अच्छी चीज़ है rr की टीम के लिए कि रियान पराग आप बहुत ही ज़्यादा वो भरोसा दे रहे हैं कि अगर टॉप ऑर्डर नहीं चल पाता तो मिडल ऑर्डर में रियान पराग है जो पारी को संभाल भी सब बढ़िया फिनिश भी कर सकते हैं।
यहाँ पर।
तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है कि रियान पराग काफ़ी बढ़िया फॉर्म में दिखाई दे रहे, लेकिन rr की टीम को ये चीज़ ज़रूर ध्यान में रखनी पड़ेगी कि हर बार रियान पराग नहीं बचा सकते और हर बार जो ये रविचंद्रन अश्विन है वो मिडल ऑर्डर में आके वो बढ़िया तरीके से पारी को भी नहीं संभाल सकते। कहीं ना कहीं कभी ना कभी ये दोनों खिलाड़ी भी उस तरीके से नहीं परफॉर्म कर पाएंगे किसी मैच में। तो ये Rajasthan royals की टीम के लिए बड़ी चिंता है कि जो इनका टॉप ऑर्डर है उनको यहाँ पर चलना पड़ेगा, उनको पहुंच देनी पड़ेगी। rr की टीम का मिडल ऑर्डर अच्छा कर रहा है लेकिन हर बार आप उनके भरोसे नहीं बैठ सकते। तो ये कंसर्न थोड़ा नजर आ रहा है rr की टीम के लिए अभी तक। बाकी तो सारे डिपार्टमेंट अच्छे नजर आ रहे हैं। गेंदबाजी यूनिट की बात करें तो सारे बॉलर्स यहाँ पर बढ़िया फॉर्म में दिखे थे। ट्रेंट बोल्ट ने पिछले मैच में बहुत ही तगड़ी गेंदबाजी करी थी, मैन ऑफ द मैच ये पिछले मैच में रहे थे। नांद्रे बर्गर की बात करें तो ये भी ट्रेंट बोल्ट के साथ काफ़ी बढ़िया तरीके से गेंदबाजी करते हुए हमें नजर आ रहा है। थोड़े एक्सपेंसिव रहते हैं लेकिन गेंदबाजी तगड़ी करते हैं, विकेट टेकिंग बॉलर है, ये तो दिख गया है पहले तीन मैचेस में अच्छी गेंदबाजी करी है इन्होंने। वहीं पर यहाँ पर हम बात करें चहल की तो चहल भी पिछले मैच में काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी कर गए थे। आवेश खान भी बढ़िया फॉर्म में दिखाई दे रहे हैं। संदीप शर्मा की बात करें तो उन्होंने भी अच्छी गेंदबाजी करी है, लास्ट मैच जरूर नहीं खेल पाए लेकिन ठीक ठाक उन्होंने गेंदबाजी करी है। तो ओवरऑल बॉलिंग यूनिट तो बढ़िया दिखाई दे रही है। बैटिंग में थोड़ा कंसर्न है, वो भी टॉप थ्री का ही कंसर्न नजर आ रहा है। ओवरऑल rr की टीम के लिए बाकी सब यहाँ पर चीज़ें सेट नजर आ रही है। अब दोस्तों बात करें हम रॉयल चैलेंजर्स बैंगलोर के बारे में तो rcb की टीम के लिए भी बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें बढ़ी हुई है क्योंकि चार मैचेस हो चुके हैं और तीन मैचेस ये हार चुके हैं, एक ही इनको जीत मिली है और यहाँ पर इनके लिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट मैच रहने वाला है। rcb की टीम के लिए बड़ी दिक्कत ये है कि ये टीम काफ़ी ज़्यादा इनकंसिस्टेंट दिखी है सभी डिपार्टमेंट में। जब बल्लेबाजी यूनिट चलती है तो गेंदबाजी में उतनी यहाँ पर पहुँच नहीं दिखाई देती है और जब गेंदबाजी चलती है पिछले मैच की तरह तो बल्लेबाजी से ये टीम फ्लॉप हो जाती है। लेकिन यहाँ पर rcb की टीम की बात करें तो ये rr के अगेंस्ट अच्छी खासी पहुंच देते हैं और इस मैच में भी ये बढ़िया रणनीति के साथ आएंगे। तो ये मैच ओवरऑल काफ़ी बढ़िया रहेगा, दोनों टीम्स के लिए इंपॉर्टेंट मैच है। और इस मैच की बात करें तो अच्छा खासा मैच हमें दिख सकता है, बढ़िया मैच जरूर होगा, दोनों टीम्स बढ़िया प्लानिंग के साथ आएगी। तो अब देखते हैं कि आखिरकार इस मैच में क्या होता है। आपकी क्या राय है, आपके मुताबिक कौन सी टीम ये मैच जीती हुई हमें दिख रही है, वो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। तो आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर से लाइक शेयर एंड चैनल बने हो, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को जरूर से सब्सक्राइब करना।